Welcome to exam Sahpathi. आज के इस क्लास में हम लोग सीटेट पेपर सेकंड का प्रीवियस ईयर पेपर जो है कर रहे हैं और ये सोशल साइंस का हमारा पेपर है। और इस वाले जो आपका प्रैक्टिस सेट है इसमें हम लोग प्रीवियस ईयर के जो हमारे हिस्ट्री के क्वेश्चंस हैं उसको शामिल किया है, ठीक है। इसी तरह से हम लोग पॉलिटी और आपके ज्योग्राफी और पेडागॉजिकल इशूज़ के भी क्वेश्चन आपके प्रैक्टिस सेट बना रहे हैं, ठीक है, प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस के। तो आइए स्टार्ट करते हैं। ये आपके हिस्ट्री के सारे क्वेश्चंस इसमें शामिल किए गए हैं। पहला क्वेश्चन क्या है, शुरुआती सिक्कों को आहत सिक्के कहा जाता है क्योंकि, यानी कि स्टार्टिंग में जो सिक्के चलते थे उनको आहत सिक्के बोला जाता था। आहत का मतलब किसी पे चोट करना होता है, ठीक है। धातु के, ये इनको क्यों कहा जाता था आहत सिक्के? धातु के सिक्कों पर आकृतियां आहत, यानी कि जो धातु के सिक्के होते थे उन पर ठप्पा मार करके क्या बनाई जाती थी, आकृतियां बनाई जाती थी, ठीक है, ऐसा था, इसलिए इनको आहत सिक्के कहा गया। आकृति देने के लिए सिक्कों को ठोस औजार द्वारा आहत किया जाता था, तो ये तो आपका आ, का, किया ही जाएगा, ठीक है, ठोस औजार द्वारा उनको आहत किया ही जाएगा। लोगों को आहत मुद्रा भुगतान के बाद रसीद के तौर पर मिलती थी, ऐसी कोई बात नहीं है कि रसीद के तौर पर उनको मिलती थी इसलिए उसको आहत सिक्का कहा जाता था। आसान संग्रहण संचयन के लिए सिक्कों को आहत किया जाता था, यानी कि आसानी से जो है आप उसको रख सके इसलिए आहत किया जाता था, बिल्कुल नहीं, ऐसी कोई बात नहीं है। इसको आहत सिक्के इसलिए कहा जाता था क्योंकि इन सिक्कों पर जो है आकृतियां जो है ठप्पा मार करके आहत की जाती थी, ठीक है ना, यानी कि उस पर आकृतियां जो है आहत करके बनाई जाती थी उन सिक्कों पर, इसलिए इनको आहत सिक्के कहा जाता था। तो ऑप्शन नंबर ए जो है ये हमारा सही आंसर है। देखिए, आहत शब्द से स्पष्ट है कि सिक्कों और प्रतीकों को आहत करके उन्हें बनाया जाता था। जो आपके चांदी और तांबे के सिक्के होते थे इन पर अलग अलग आकृतियों को आहत करके बनाए जाने के कारण इन्हें आहत सिक्का कहा जाता था, यानी कि इसमें ठप्पा मार करके आकृतियाँ बनाई जाती थी, ठीक है, तो इसलिए इनको जो है आकृतियाँ इन सिक्कों पर बनी होती थी, इसलिए इन्हें आहत सिक्का जो है कहा जाता था। अगला क्वेश्चन है, दिल्ली के सल, सल्तनत काल में गुलामों को उच्च पद पर नियुक्त करने के क्या कारण थे? तो दिल्ली में जो आपका सल्तनत काल था तो इल्तुतमिश जो है वो क्या करता था, गुलामों को ऊंचे पदों पर बैठाता था, ठीक है। तो इसका जो है क्या कारण था, सही विकल्प क्या है? उन्हें नियंत्रण में रखना आसान था और कम वेतन दिया जा सकता था, ऐसी कोई बात नहीं है कि कम वेतन देना है। सुल्तान और उनके उत्तराधिकारियों के का उनके जीवन पर स्वामित्व तो होता था। देखिए, जब भी अगर इस तरह की बात होगी उत्तराधिकारियों, तो जो आपके गुलाम होते थे, जैसे अगर वो सुल्तान के गुलाम हैं तो वो केवल सुल्तान के जो है क्या होंगे, स्वामी भक्त होंगे, उनके उत्तराधिकारियों के लिए नहीं होते थे, ठीक है। वे सुल्तान और उनके उत्तराधिकारियों के प्रति वफादार, जी नहीं, उत्तराधिकारियों के प्रति वफादार नहीं होते थे, सुल्तान के प्रति, केवल सुल्तान के प्रति वफादार होते थे ये।
वे अपने स्वामी के विश्वसनीय, यानी कि जिसके वो गुलाम होते थे उसके विश्वसनीय और उन पर, उन्हीं पर आश्रित होते थे। इसीलिए क्या करता था, ये जो आपके सुल्तान होते थे वो इन पर जो है विश्वास करते थे और गुलाम भी जो है अपने सुल्तान पर ही विश्वास करते थे। तो ऑप्शन नंबर जो आपका डी है, ठीक है, कि वे अपने स्वामी के प्रति विश्वसनीय और उन पर आश्रित होते थे, ये हमारा जो है सही आंसर हो जाएगा। ओके, अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर थ्री क्या कहता है? आप भारतीय उपमहाद्वीप के प्रथम साम्राज्य की परियोजना कार्य के लिए छात्रों को किस साम्राज्य के विषय में जानकारी एकत्रित करने के लिए कहेंगे? यानी कि आपको छात्रों से कहना है कि आप लोग क्या करो कि भारतीय उपमहाद्वीप में जो पहला साम्राज्य था, ठीक है, उस पर आप लोग प्रोजेक्ट बनाओ। तो कौन सा ऐसा जो, कौन सा ऐसा साम्राज्य था इन चारों में से जो आपका भारतीय उपमहाद्वीप का प्रथम साम्राज्य बना था? तो हम लोगों ने जब आपका प्रथम साम्राज्य वाला चैप्टर पढ़ा था तो हम लोगों ने किस किसके बारे में पढ़ा था? तो हम लोगों ने मौर्य साम्राज्य के बारे में उसमें पढ़ा था, ठीक है, अशोक के बारे में पढ़ा था। तो जो हमारा जो है भारतीय उपमहाद्वीप का प्रथम साम्राज्य था वो कौन सा था? तो वो था हमारा मौर्य साम्राज्य। ओके, अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फोर क्या कहता है? ईश्वरचंद्र विद्यासागर ने प्राचीन ग्रंथों का हवाला दिया। किस चीज़ के लिए हवाला दिया? सती प्रथा को समाप्त करने के लिए। तो सती प्रथा की बात जो है ईश्वरचंद्र विद्यासागर ने नहीं की थी। किसने की थी और किसने समाप्त की थी, ये आपको कमेंट करके बताना है। ईश्वरचंद्र विद्यासागर ने प्राचीन ग्रंथों का हवाला इसलिए दिया ताकि लड़कियां पढ़ सके। जी नहीं, बिल्कुल नहीं। सभी जातियों की समानता के लिए, तो जातियों की समानता के लिए इन्होंने नहीं कहा था, जबकि कहा था कि आपके ग्रंथों में कहीं भी ऐसा नहीं है कि विधवा जो है विवाह नहीं कर सकती, ठीक है। तो विधवा विवाह के समर्थक थे हमारे ईश्वरचंद्र विद्यासागर और अठारह सौ छप्पन ईस्वी में इसके खिलाफ जो है, यानी कि विधवा विवाह जो है नहीं हो रहा था, उसके खिलाफ जो है एक कानून पास किया गया अठारह सौ छप्पन ईस्वी में, ठीक है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फाइव, निम्नलिखित में से किस समुदाय को अंग्रेजी फौज में जाने में लाभ हुआ और जिससे इसमें जो है इनकी अपनी भी एक रेजिमेंट थी, यानी कि कौन सी ऐसी जाति थी यहाँ पे, ये सारे आपके दलित जाति हैं, ठीक है। इनमें से किस जाति का जो है, कौन सी जाति अंग्रेजी फौज में शामिल हुई थी और इसके बाद जो है भारतीय सेना में भी इनकी एक रेजिमेंट है। तो ये थे हमारे महाराष्ट्र के महार, ठीक है, महाराष्ट्र के जो महार थे इनकी जो है एक रेजिमेंट भारतीय सेना में भी है। ओके, अगला क्वेश्चन देखते हैं हमारा। क्वेश्चन नंबर सिक्स है कि जो है कथन आपके दिए गए हैं, दो कथन दिए गए हैं, इनमें से आपको सही और गलत का आंसर बताना है, कौन सा कथन सही है, कौन सा गलत है, या फिर दोनों सही है या फिर दोनों गलत है। उन्नीसवीं सदी की शुरुआत में जब ब्रिटिश एक समरूप सैनिक संस्कृति विकसित करने लगे, यानी कि जो है क्या किया कि ब्रिटिश ने जो आपका सैनिकों को जो भर्ती करते थे उसमें कहा कि सारे सैनिक एक ही तरह से अब जो है कपड़े पहनेंगे, एक ही तरह के दिखेंगे, यानी कि जो है मूछें कटानी पड़ेंगी, बाल मुड़ाने पड़ेंगे, इस तरह की बहुत सारी चीज़ें उन्होंने कही, ठीक है। तो विकसित करने के लिए जो है विकसित करने लगे तो इसमें काफ़ी सैनिकों के मध्य समस्याएँ खड़ी हुई। तो जो आपके अलग अलग जातियों के सैनिक थे उन लोगों ने इसका विरोध किया, ठीक है ना। तो उनके मध्य ये समस्याएँ खड़ी हुई कि अगर हम भारतीय सेना में रहना पड़ेगा तो ये सब चीज़ें हमें करनी पड़ेंगी। तो कथन है तो आपका सही है। कथन भी क्या कह रहा है, पेशेवर सिपाहियों की एक सेना खड़ी करने के चक्कर में जाति और समुदाय को अनदेखा किया गया। तो वही मैंने बात की अभी ऊपर कि जो है अलग अलग जातियों के जो है लोग सेना में भर्ती होते थे तो जो उन पर चीज़ें थोपी जाती थी वो सभी जो है जाति के लोग नहीं मानते थे, ठीक है। तो जाति और समुदाय को अनदेखा किया गया, तो ये आपका ये भी सही है और ये भी सही है, ठीक है, इसका ये रीज़न है, ठीक है ना। तो कथन ए कथन बी की सही व्याख्या भी है, क्योंकि इसी चक्कर में जो है ये प्रॉब्लम हो रही थी। तो ए और बी दोनों सही है और बी जो है ए की सही व्याख्या है, ठीक है, क्योंकि जाति और समुदाय को अनदेखा किया गया, इसी इसीलिए जो है अलग अलग सैनिकों के मध्य क्या हुई, समस्याएँ खड़ी हुई, ठीक है ना। अगला क्वेश्चन है, दीवाने खास की स्थापत्य विशेषताओं में से यह कैसे पता चला कि राजा ईश्वर का प्रतिनिधि था, यानी कि जो आपके दीवाने खास बनाया गया था, ठीक है, उसमें जो है ऐसा क्या किया गया था कि जिससे अभी पता चलता है कि उस समय के राजा अपने आप को ईश्वर का प्रतिनिधि मानते थे। जन जनसभा कक्ष मस्जिद के सदृश बनाया गया, क्या ऐसा किया गया था, या फिर राजा के बैठने का ऊंचा सिंहासन यह दर्शाता था कि वह सबसे ऊपर है। तो ऐसी कोई बात नहीं कि राजा के बैठने का सिंहासन ऐसा दर्शाता कि वह सबसे ऊपर है, जबकि जो है आपका जो जनसभा थी जहाँ पे लोग आके बैठते थे उसका कक्ष जो है मस्जिद के समान बनाया गया था। ये तो आपकी बात सही है, ऑप्शन नंबर ए। इसके अलावा जो आपका तीसरा कथन है, सिंहासन को इस तरह रखा गया था कि मुस्लिम प्रार्थना के समय अपने मुँह को मुँह की दिशा में सामने दिखता था, यानी कि जो जैसे कि मुस्लिम प्रार्थना, यानी कि जब आपके मुस्लिम लोग जाते हैं प्रार्थना करने के लिए तो मान लो उनको इस तरह इस तरफ देखना होता है, इस तरफ उनका मुँह होता है, तो इसी तरह से आपके दरबार में भी बनाया गया था, सिंहासन यहीं पे बनाया गया था, यानी कि लोग इधर बैठते थे और सिंहासन इनका मुँह इधर होता था, तो सिंहासन इधर ही होता था, जिधर जिधर की ओर अगर ये मस्जिद में जाते तो वहाँ पे जिस तरह से नमाज़ पढ़ते जिधर मुँह करके उधर साइड ही सिंहासन रखा गया था। तो ये भी जो है हमारा सही है। तो ए और सी दो, दोनों ही सही है, बी वाला छोड़ के। तो इसमें जो ऑप्शन नंबर आपका कौन सा आ जाएगा, ए और सी किसमें, तो ऑप्शन नंबर बी में है आपका ए और सी, ठीक है। तो ए और सी इसमें जो है क्या हो जाता है आपका सही हो जाता है। इससे पता चलता है कि उस समय का राजा अपने आप को क्या मानता था, अपने आप को ईश्वर का प्रतिनिधि मानता था। निम्नलिखित में से कौन सा कथन ईवी रामास्वामी नायकर, जो कि आपके पेरियार के नाम से प्रसिद्ध हैं, इनके विचारों से मिलता जुलता है। तो यहाँ पे कुछ कथन दिए गए हैं, कौन सा कथन आपके पेरियार के कथनों से मिलता है ये आपको बताना है। यह सिद्ध करने के लिए कि हम भी मनुष्य हैं, मंदिर में प्रवेश करना चाहिए। देखिए मंदिर में जाने के लिए तो इन्होंने क्या किया था, विरोध किया था, ठीक है, तो ये तो नहीं होगा। क्या पुरुष शुद्ध सोने का बना है और स्त्री जंग चट्टान या फिर लोहे की बनी है, तो ये बात भी इन्होंने नहीं कही थी।
मानवता के लिए केवल एक ही जाति, एक ही धर्म और एक ही ईश्वर है। तो ईश्वर का तो इन्होंने सीधा सीधा विरोध किया था, तो ईश्वर की बात ही नहीं है। यदि आप स्वयं को जाति से मुक्त करना चाहते हैं, यानी कि आप जिस जाति में हैं उस जाति से अपने आप को मुक्त करना चाहते हैं, तो आपको सभी धर्मों से स्वयं को मुक्त करना होगा। यानी कि आप कोई भी धर्म मत अपनाओ, आप जो है स्वच्छंद रहो, ठीक है ना। अगर आप अपने आप को जाति से जाति से मुक्त करना चाहते हो तो ये वाला कथन जो है इन इनका है, ठीक है ना। तो ये जो है आपका ई वी रामास्वामी नायकर से के विचारों से ये मिलता हुआ कथन है। तो ऑप्शन नंबर डी जो है आपका सही आंसर होता है इसमें। अगला क्वेश्चन जो है क्वेश्चन नंबर नाइन क्या कहता है, सोलहवीं शताब्दी से अठारहवीं शताब्दी के दौरान अहोम लोगों के संदर्भ में कथनों पर विचार कीजिए। देखिए अहोम के बारे में भी हम लोगों ने पढ़ा हुआ है, जो आपकी अहोम जातियाँ थीं, आपके कहाँ की थीं ये, असम साइड की। तो देखिए इनमें था कि वे कई कुलों में बटे थे और प्रत्येक कुल कई गांवों पर नियंत्रण रखता था। तो ये आपके कुलों में बटे थे उसको क्या बोला जाता था, खेल कहा जाता था, ठीक है। तो ये अलग अलग कुलों में बटे थे, ये आपका सही बात है। और प्रत्येक कुल कई गाँवों पर नियंत्रण रखता था, ये भी हमने पढ़ा है, ये भी सही बात है। उनके अपने जनजातीय देवता होते थे, ठीक है। तो इनके अपने जनजातीय अपने जनजातीय देवताओं की पूजा करते थे, ये भी आपका सही बात है। ऑप्शन नंबर मतलब कि कथन है कथन भी दोनों ही सही है। उनका अन्य जनजातीय लोगों जैसे कोच हाजो के साथ गठबंधन था। देखिए कोच हाजो के साथ इनका गठबंधन नहीं था, जबकि कोच हाजो पर इन्होंने क्या किया था, उनके ऊपर हमला करके उन पर अधिकार कर लिया था, तो उनके साथ गठबंधन तो नहीं था इनका, ठीक है। वर्ण समाज के लोगों द्वारा भूमि अधिग्रहण करना अहोम राजा द्वारा प्रतिबंधित था, तो ये भी आपका गलत है। अहोम राजा ने भूमि अधिग्रहण को प्रतिबंधित नहीं किया था, ठीक है, वर्ण समाज के लोगों के लिए। तो ऑप्शन नंबर ए और बी आपका सही है, सी और डी आपका गलत है। तो किस वाले ऑप्शन में, तो ऑप्शन नंबर ए में ही है आपका कि केवल ए और बी जो है क्या है, सत्य है। तो ये ऑप्शन नंबर ए जो है ये आपका सही आंसर हो जाएगा। ओके, क्वेश्चन नंबर टेन देखते हैं। इनमें से कौन सा कारण आदिवासियों का अंग्रेजों के प्रति खुला विद्रोह का कारण बना? यानी कि कौन सा ऐसा कारण था जिसकी वजह से जो आदिवासी लोग थे इन्होंने अंग्रेज़ों के प्रति खुला विद्रोह, ठीक है, खुला विद्रोह कर दिया। किस वजह से? अंग्रेज आदिवासियों से प्रत्यक्ष रूप में उत्पाद नहीं खरीद कर बिचौलियों के माध्यम से खरीदते थे, तो इस वजह से उन्होंने आपका विद्रोह नहीं नहीं किया कि उनसे डायरेक्ट उत्पाद नहीं खरीदा जाता था, ठीक है। तो ये वाला तो गलत है आपका। आदिवासियों की रेशम अंग्रेज बाजार और व्यापारी स्वीकार नहीं कर रहे थे, तो ये भी कोई बात नहीं थी कि जो है रेशम नहीं बिक रहा था, इस वजह से उन लोगों ने विद्रोह कर दिया।
जबकि जो है देखिए विद्रोह का मुख्य कारण जो था कि अंग्रेज़ों ने क्या किया था कि सारे जंगलों पर नियंत्रण स्थापित कर लिया था, यानी कि जो है जो आपके आदिवासी थे ये जंगलों में ही रहते थे, लेकिन अंग्रेज़ों ने सभी जंगलों पर क्या कर लिया, खुद का नियंत्रण स्थापित कर लिया, ठीक है ना, और आदिवासियों को जंगलों में आना प्रतिबंधित कर दिया। वहाँ उन लोगों को क्या कर दिया, जंगलों से जो है खदेड़ दिया बाहर कि आप लोग जो है जंगल में ही नहीं आ सकते, जबकि ये कहाँ रहते थे, केवल जंगलों में ही रहते थे आदिवासी लोग। तो इसी वजह से जो है जो ये ऑप्शन है कि अंग्रेज़ों ने उनको जो है प्रतिबंधित कर दिया और जो है जंगलों पर अपना कब्जा कर लिया, इस वजह से लोगों ने क्या किया, आपका अंग्रेज़ों के प्रति जो है विद्रोह कर दिया। तो ऑप्शन नंबर सी जो है ये इसका सही आंसर है। ओके, अगला देखते हैं क्वेश्चन नंबर इलेवन में क्या कहा जा रहा है। क्वेश्चन नंबर इलेवन है कि नील की खेती से संबंधित इसमें दो कथन दिए गए हैं, कथन और कारण आपको बताना है ये सही है या गलत है। नील की खेती उत्तरी और दक्षिणी अमेरिका के बहुत से भागों में सत्रहवीं शताब्दी तक आरंभ हो गई थी। देखिए भारत में तो खेती होती ही थी, लेकिन जो है आपके सत्रहवीं शताब्दी तक उत्तरी और दक्षिणी अमेरिका में भी नील की खेती हो रही थी। यद्यपि वहाँ की जो नील थी वो भारत की नील के मुकाबले अच्छी नहीं थी, लेकिन जो है वहाँ पे भी खेती होती थी। भारतीय नील की मांग जो है अधिक थी और प्रतियोगिता के कारण वो यूरोपीय उत्पादकों ने अपनी सरकारों को भारतीय नील के आयात पर रोक लगाने और दूसरे विकल्प तलाशने के लिए जोर डाला। देखिए रोक लगाने की बात नहीं की थी, जबकि इन्होंने कहा था, देखिए पहला कथन तो सही था, इन्होंने कहा था कि जो है और भी उसको मंगाया जाए, ठीक है ना, तो आयात पर रोक नहीं लगाया गया था, जबकि यहाँ पे कहा जा रहा है कि भारतीय नील के आयात पर रोक लगाने की बात की थी, तो ऐसा नहीं था, ठीक है। ऑप्शन नंबर ए तो आपका सही है, लेकिन आपका जो कारण दिया है ये आपका गलत दिया है, ठीक है। तो यानी कि इसमें कौन सा सही हो जाएगा, जब आपका ए सही है और आर गलत है तो ये वाला ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। ए आपका सही है लेकिन आर क्या है, गलत है, ठीक है। तो ये हमारा जो है सही आंसर हो गया। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व में आते हैं। भारत में जन राष्ट्रवाद के वृद्धि के विषय में वक्तव्यों पर विचार करिए तथा सही विकल्प चुनिए। देखिए जन राष्ट्रवाद की वृद्धि के जो है आपके तीन कथन दिए गए हैं, आपको पढ़ना है, उसके बाद बताना है कौन सा सही है कौन सा गलत है। प्रथम विश्व युद्ध में अत्यधिक खर्चे के कारण भारत सरकार ने लोगों पर भारी टैक्स थोप दिए। देखिए ये तो आपका सही है कि जब प्रथम विश्व युद्ध हुआ था तो उसमें जो है बहुत ज़्यादा खर्च हुआ था, इसी वजह से जो भारत में ब्रिटिश सरकार थी उन्होंने लोगों पर क्या कर दिए, टैक्स जो है बढ़ा दिए, ठीक है। अब जब टैक्स बढ़ दिया, बढ़ा दिया तो क्या हुआ कि जनसाधारण के लिए तेज़ी से बढ़ी हुई कीमतों के कारण कठिनाइयाँ बढ़ गई। तो ये भी होगा, अगर आपका टैक्स बढ़ेगा तो चीज़ों के दाम भी बढ़ेंगे और दाम बढ़ेंगे तो लोगों की कठिनाइयाँ भी बढ़ेंगी, ये भी आपका सही है। तो ऑप्शन नंबर ए भी सही है, बी भी सही है। सी में देखते हैं, 1917 की रूसी क्रांति के बाद, तो 1917 में रूसी क्रांति हुई थी, ये तो सही है। उसके बाद किसानों और श्रमिकों के संघर्ष, नए विचार और समाजवाद का भारतीय राष्ट्रवादियों में प्रसार हुआ। तो देखिए जो रूसी क्रांति हुई थी उसके बाद जो है भारतीय किसानों में नए विचार और समाजवाद का जो है प्रसार हुआ था, ये भी आपका जो है सही है। ऑप्शन नंबर ए, बी और सी तीनों ही, मतलब कि कथन ए, बी और सी तीनों ही सही है, तो कौन सा ऑप्शन आपका सही हो जाएगा? तो ऑप्शन नंबर डी में आपका है कि कथन ए, बी और सी तीनों सही है, तो ऑप्शन नंबर डी जो है इसका सही आंसर हो जाएगा। ओके, क्वेश्चन नंबर थर्टीन देखते हैं। प्रथम विश्व युद्ध के विषय में वक्तव्यों पर विचार करें कि प्रथम विश्व युद्ध से संबंधित जो है कुछ कथन दिए गए हैं, ए बी सी, आपको बताना है कौन सा सही है कौन सा गलत है। ठीक है, तो युद्ध के कारण औद्योगिक उत्पादों की मांग पैदा हुई, अतः आयात में कमी आई। ठीक है, ये ऐसा हुआ था। या फिर जो है भारत में युद्ध के दौरान औद्योगिक विस्तार हुआ। तो देखिए भारत में जो है युद्ध के दौरान देखिए आयात में जो है यहाँ पे कमी भी आई थी। ठीक, आयात में यहाँ पे कमी भी आई थी जब आपके औद्योगिक उत्पादों की मांग पैदा हुई। इसके अलावा भारत में युद्ध के दौरान क्या हुआ कि औद्योगों का विस्तार हुआ था। ठीक है ना, यहाँ पे यहाँ अंग्रेजी अंग्रेज लोग जो है यहाँ पे आ, कम चीज़ें अब मंगाने लगे। उसके बाद क्या करने लगे कि यहाँ के जो देसी जो आपके उद्योग थे वो क्या हुए, ज़्यादा विकसित हो गए, क्योंकि अंग्रेज़ों का ध्यान कहाँ पे था, तो वो आपके प्रथम विश्व युद्ध में था, उन्होंने वो ज़्यादा वहाँ पे अपना ध्यान दे रहे थे। तो जब आपके औद्योगिक विस्तार होगा तो क्या होगा, भारतीय व्यापार समूहों को युद्ध के कारण भारी नुकसान होगा। तो देखिए अगर औद्योगिक विस्तार में वृद्धि हो रही है तो नुकसान नहीं होगा। ठीक है, तो ये वाला तीसरा वाला कथन तो आपका गलत है कि व्यापार समूहों को युद्ध के कारण भारी नुकसान, ये यहाँ पे नहीं हुआ था। प्रथम विश्व युद्ध कौन लड़ रहा था आपका, ब्रिटेन लड़ रहा था, भारत भी उसमें शामिल किया था उसने, लेकिन भारत का व्यापार उस समय बढ़ा था। ठीक है, उसको नुकसान नहीं हुआ था। तो ऑप्शन नंबर ए और बी जो है आपका सही है। तो ये कौन से ऑप्शन में, तो ऑप्शन नंबर ए में आपको मिल जाता है कि ए तथा बी क्या है आपका सही आंसर है। ओके, क्वेश्चन नंबर फोर्टीन देखते हैं। पूर्वकालिक रियासतों के श्रेणी के अंतर्गत कौन से राज्य थे? तो पूर्वकालिक रियासतें किसको कहा जाता था ये आपको बताना है। वे राज्य जिनके शासकों ने भारत में विलय स्वीकार कर लिया था, तो ये ये भी आपके पूर्वकालिक रियासत ही कहे जाते थे, जिन्होंने भारत में जो है उनको रियासत बोला जाता था, जिन्होंने भारत में विलय स्वीकार कर लिया। और वे राज्य जिन्हें जिनके शासकों ने पाकिस्तान में, उनको भी तो भारत में जब यानी कि जब आपका पूरा भारत था तो जो भी रियासतें, अभी मान लो ये पाकिस्तान वाला क्षेत्र है तो वहाँ पे भी अगर रियासत थी तो उसको भी रियासत ही बोला जाता था, यहाँ पर भी जो रियासत थी उसको भी रियासत बोला जाता था। ठीक है, तो जिन्होंने पाकिस्तान के स्वीकार कर लिया वो भी रियासत थे, और जो आपके भारत में स्वीकार कर लिया वो भी रियासत थे। इसके अलावा जिन्हें प्रशासनिक इकाई के रूप में राज्य का दर्जा प्राप्त होने तक रखा गया, तो प्रशासनिक इकाई के रूप में रखा गया, इन्हें राज्य का दर्जा प्राप्त होने तक रखा गया, तो ये आपका ये आपका नहीं है। ठीक है, ये आपका नहीं है। ये आपके कौन से थे? ये आपके गोवा और पुदुचेरी, ये वाला इस वाले में है। ठीक है ना, ये वाले ऐसे राज्य थे। वे राज्य जिन्हें यूरोपीय उपनिवेश, इनको जो है आपका रियासत नहीं, रियासत नहीं कहा जाएगा, जो आपका ये यूरोपीय उपनिवेशों ने जो है जिन पर कब्जा बनाया था।
ठीक है, तो ये आपके गोवा और पुदुचेरी ये भी आपके क्या हो जाएंगे, गलत ही हो जाएंगे। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर बी जो है आपका ए बी और सी। सी किस लिए, क्योंकि ये गोवा पुदुचेरी किस में था, ये इस वाले में था। ठीक है ना, तो इसको यहाँ पे देख लेते हैं। पूर्वकालिक रियासतों के अंतर्गत कौन कौन से राज्य थे, पूर्वकालिक रियासतें किसका कहा जाता था। तो ऐसे राज्य जिन्होंने भारत में विलय स्वीकार किया वो भी थे, जो पाकिस्तान में विलय स्वीकार किया वो भी थे, और वे राज्य जिन्हें प्रशासनिक इकाई के रूप में राज्य का दर्जा प्राप्त होने तक रखा गया, जैसे आपके गोवा और पांडिचेरी थे। ठीक है ना, इनको जब तक राज्य का दर्जा नहीं प्राप्त हो गया तब तक जो है इन्हें प्रशासनिक इकाई के रूप में रखा गया। ये भी आपके पूर्वकालिक रियासतों में ही आते हैं। तो उन्नीस सौ सैंतालीस अड़तालीस से इकतीस अक्टूबर दो उन्नीस सौ छप्पन की कालावधि में इन्हें पूर्वभूत रियासत कहा जाया है। यानी कि जब आपके राज्यों का गठन हुआ उस उन्नीस सौ छप्पन में, उसके पहले तक इनको क्या कहा जाता था, भूतपूर्व रियासत ही कहा जाता था। ठीक है, तो ये हमारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस थे। इसी तरह के क्वेश्चंस आपके सीटेट में पूछते हैं। अगर आपने पेपर कभी दिया होगा तो आपने देखा होगा इस तरह के क्वेश्चंस आपके आते हैं। तो अगर आपने जो है आपको अच्छा लगा हो तो आप अपने दोस्तों तक भी इसे शेयर कर देंगे, चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे, वीडियो लाइक कर देंगे और आप कमेंट करके कोई भी चीज़ आप यहाँ पे बता सकते हैं। वीडियो को देखने के लिए, कुछ नया सीखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।